जितने आस्था चेनल पर कथा सुन रहे हो जितने फेस्बूक और यूटूब पर सुन रहे हो और साउधानी से सुनना तो जिनकिया संपदा की कमी होती है वैवहू की कमी होती है लचमी की कमी होती है प्रतिष्ठा की कमी होती है धन की कमी होती है उसके लिए महाराज शनिवा अपना प्रक्रोप दे रहा है यस्षनी उतर रहा है यह किसी से पूछने की जरुवत नहीं पढ़ती अपने आप मालूम पढ़ता बहुत ध्यान से सुनना यह प्रसंग आया नहीं पहले आज अगर कुबरिश्वर भाबा की पावन धरा पर यह प्रसंग निकला है तो उसको द्यान से सुनने काली तिल काली मिर्ची साथ लों केवल यह हतेली में रखकर अपना नाम और गोत्र बोलकर अपने दरवाजे से बाहर निकलकर किसी भी शंकर के मंदिर को समर्पित करिया शिव पेनी चड़ाने दें तो संकर की चोखट पर महाराज घर में कभी क्लेश नही किराया तक नहीं है मैं कैसे जाओ शमी की पत्ती देखिए आप लोग है जम के बता बोले जरा देखिए पत्ती शमी की जो पत्ती होती है उस शमी की पत्ती को कब कैसे और कहां चड़ाना चाहिए यदि कोई भूल से भी आपकी पत्ती आपका पुष्प मुझे समर्पित कर देगा सुनो मंदार सुनो शमी अगर कोई भूल से भी आपकी पत्ती आपका पुष्प मुझे समर्पित कर देगा उसे हजारो अश्मेक यग्य के इसनान का जो पुन होता है वह एक छण में प्राप्त है हजार ओश में यग्यका पुन्य है हजार ओश में यग्यका पुन्य एक छण में प्राप्तों मंदार्पुष्प भी देखा हुआ है अब शमी की जो पती होती है उच जमी की पती को बहग्वान देवधिते महादेव पर चड़ाने का शमी की पत्ती जो होती है, उस शमी की पत्ती को चड़ाने का एक नियम भी होता है, तो अड़ा साउधानी से सुनना इस नियम को, जो आपके जीवन को सार्थक बना सकता है, शमी की पत्ती को चड़ाने का एक नियम है, बड़ा सुन्दर नियम आपके जीवन में उतारने महाराज जब सारा शंगार मेरे देवधिद्य महादेव का हो जाए पत्ती शमी की जो पत्ती होती है उस शमी की पत्ती को कब कैसे और कहां चड़ाना चाहिए और शमी की पत्ती का फल क्या होता है वो भी अपितन समझने उसको शमी की यह शिवुलिंग है जलाधारी जल निकल कर जाने का सथान गणेश कार्टी के असोग सुन्दरी जलाधारी मतलब माता पार्वती जी का हस्त कमल शिवुलिंग शिव का शुरू उपर जो जलाधारी लगी है उसमें से एक एक बून जो पानी नीचे गिर रहा है जो पानी नीचे गिर रहा है शिवजी की बेटियां जया विशहरा शामली बारी दवटली देव। अब जब देव अधिद्यों महादेव को समी का पत्ता चड़ाया जाता है कब चड़ाते हैं जब आपने संपूर्ण संपोर्न जलाधारी को हाथ से साफ कर दिया ओ शिविलिंग पर जल चड़ा दिया कि शिविलिंग का पूरा संगार आपने कर दिया संपोर्न शिंगार मेरे दिवदि महादेव का हो गया संपोर्न जाल कि बाबा कुचंदन का लेपन अभीर गुलाल अक्षत, बेलपत्र, धतूरा, जो भी तुम्हें चड़ाना है, सब कुछ तुमने चड़ा दिया है, तब शमी की पत्ती को मा जगजन्नी की जो जलाधारी है, उस पर मात्र इसपर्श कराकर शिव के शिविलिंग पर आखरी में समर्पित कर देना चाहिए, जिससे हमारी मन की जो कामना है, वह मा जगजन्नी, देव अधिडी द्क महादेव से, उनके कानों में शवन करा, शमी पत्तर का, एक यई बात और इसमर्ण में रहे शमी पत्तर की बहुत, एक बात और अपने इसमर्ण में, बहुत जेसे, शिविलिंग, जलाधारी और स्थान जब बहुत जादा मात्रा में दरिद्रता होती है बहुत जादा मात्रा में बहुत कष्ट मैं जीवन जैसे एक बहन ने पने पत्र में लिखा है कि मैं हर्याना साइट से आई हूँ, उन्होंने अपने पत्र में लिखा है, मेरे को मेरे टिकिट करवाने का भी मेरे पास पैसा नहीं था, जिसने लिखा है अगर वो बेटी हो तो खड़ी भी हो सकती, मेरे पास टिकिट कराने का भी पैसा नहीं था, और मेरे पास में कोई धन्द उलत इतनी भी नहीं कि मेरे माई के वालों ने मेरी भक्ति को देखकर, एक कोई उनके पर परिचित जा रहे थे, तो उनका टिकिट कैंसिल हुआ, तो मुझे यहां पर भेजा, में यहां आई, आप, जब आपको लगता है कि इतनी दरिदर्ता जीवन में है, और इसा नहीं है, मंश्य के जीवन में बखूत, सुख दुख तो चलता रहता है, मानौका देह है, यह तो चलना है, जीवन परियान चलना है, सुख दुख चलेगा, या शप YES चलेगा, लगे तुमको की यहा बहुत सर्कार का मन कामिश्वर का दर्शन करना है कुबरिश्वर का दर्शन करना है जब तुमारे नहीं है मैं पईसा भी भीवएन बहुत दुख्छी जीवएन तब बेल पत्र शमी पत्र का प्रियोग जरूर करकर करके देखना प्रेक्टिकल करने में कुछ नहीं जान। कि एक माराज प्रवचन दे रहे थे और प्रवचन में देते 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 किसी ने महाराजी प्रवचन दे रहे थे कि मदिरा का पान नहीं करना चाहिए नहीं पीना चाहिए गलते नाली में पड़ा होता है वैसन में पड़ा होता है ऐसा पान ना करो एक महाराज का पेचेन व समझ थी महारत जी ने का भईया देख में भी प्रवचन दे रहा हूं मेरा भाई भी प्रवचन दे रहा है में मुझ से समझा रहा हूं कि पीकर लोग नाली में गिरते हैं गटर में गिरते हैं मेरा भाई प्रेक्टिकल करके दिखा रहा है कि मत पिया प्रिक्टिकल वाली बात है, शमी पत्र, बेल पत्र का एक बार जीवन में प्रिक्टिकल करकर देखना है, प्रिक्टिकल करना है, जैसे आपको कहा कि आपका विश्वास अगर पक्का है, बरोसा अगर धड़ी है, और शंकर के प्रति अगर आपका विश्वास पक्का है, आप तो साथ दिन यहां रुखे हुए हो, पाच दिन रुखे हुए हो, यहां से अपने घर जाओगे, निश्शित है, वो रुद्राक्ष कहीं से भी आए, कहीं से भी आए, तुमारे पास बहुत ज़िए जाएगा, निश्शित है, और यह कहीं से भी, कहीं से, किस रूप में आए कहां से आये क्या करे वो उसकी उपर देगा विश्वास लेकर आयो वरोस आये घड़ता है उस बच्चे में परिछा दी परिछा देकर उसने नोकरी का लगाया बिदुद भीबाग में लगा बिदुद भीबाग में मेरे मादे को हो सकता है नहीं समझ आई होगी तो रेलवे म महादेव पर विश्वास करना मत भूलो ये शिव महापुरा कर्म करना मत भूलो मेहनत करो दिल से करो करी मेहनत करी मेरे सीहोर के एक-एक समाज के बंधुओं ने मेहनत करी जो यहां से गया कहीं स्टेशन पर साहु समाज कहीं कोई समाज कहीं कोई समाज बड़े प्रेम से पूरी सब्जी खिला रही थी, कोई पुहा खिला रहा था, मैं धन्य बाद दूँगा, एक महिला को गर्ब से थी, उसको तकलीप हुई, तो एक मुसलिम महिला अपनी स्कूटी पर बिठा कर, उसको हास्पिटल तक ले कर गई, ये मेरा सीहूर है, ये मेरा सीहूर है, जिसको मैं हमेशा करता हूँ, सीहूर मेरी जान है, मेरी पहचान, इसलिए मैं अपने नाम के आगे सीहूर वाला लिठा, ये मेरी पहचान है, एक मुसलिम महिला, उस नारी को लेकर हस्पिटल चुकड़ी आई, गर्बस से थी वो, ये विश्वास नगरता है, कोई कोई कमाने के ओदेश से, कहीं न कहीं कारे बिगारता है, परन तु मेरा महादेव कहीं न कहीं आकर, इनी के रूप में समालता है, वो महादेवार, शिबतत्व जान, ओ घड़ी, जब लगे आपकों की दरीदरता बहुत है, जब लगे आपकों की दरीदरता बहुत ज़ादा है, किराया तक नहीं है, मैं कैसे जाऊंगा, कैसे उस महादेव के दर्शन काऊं, कैसे उसकी चोख़ट पर जाऊं, कैसे उसको नमन करूं, तब उस जगहा पर आप एक बेलपत्र जहां से जलाधारी बहती है उधर एक बेलपत्र जहां जलाधारी के ठीक विप्रक्यू इस्थिती में और साथ शमी पत्र मेरे महादेव के ऊपर केवल आपके हरदय की बात करते हुए शमी पत्र और बेलपत्र इस तरह से समर्पित पह हो जाए उसके बात की बात ही है उसके बात की बात एक बेल पत्र इधार एक बेल पत्र इधार और उसके ऊपर साथ शमी पत्र के पत्र एक एक करकर चड़ाना पूरे एक खटे करकर नहीं एक एक करकर बाबा से बिंती करते हुए काटों से भरी हुई शमी है जिसको तुने नि मैं जानती हूं तो मुझे भी निहाल कर देता है। झाल